नमस्कार दोस्तों, आज NPS और UPS का कैलकुलेशन करने बैठ गए हम। आप लोगों को भी दिखाते हैं कि इसमें कितना पेंशन बनेगा इन फ्यूचर में। देखिए 1987 का मेरा डेट ऑफ बर्थ है। 2007 में मैंने नौकरी ज्वाइन किया था, उस टाइम मेरा बेसिक आठ हज़ार रुपया था। सत्रह साल सर्विस हो गया है। 2024 में अभी चालीस हज़ार के आसपास मेरा बेसिक है, जो लगभग पाँच गुना बढ़ गया है सत्रह साल में। ठीक, अब आगे मेरा साठ साल नौकरी करना है, तो साठ साल नौकरी करना है और तेईस साल नौकरी मेरा बाकी है। तो 2024 चल रहा है, अभी दो हज़ार सैंतालीस में मेरा रिटायरमेंट है। और इसको फाइव एक्स अगर पकड़ेंगे कि तेईस साल में फाइव एक्स होगा तो दो लाख होता है, क्योंकि ये सत्रह साल में फाइव एक्स मेरा बेसिक बढ़ा है, तो आगे भी तेईस साल बचा हुआ है, तो फाइव एक्स अगर बढ़ेगा तो दो लाख होता है। तो मैं इसको अभी अगला पे कमीशन होगा कि नहीं होगा, कितना बढ़ोतरी होगा, उसको मद्देनज़र रखते हुए मैं इसको मानता हूँ कम से कम थ्री एक्स तो हो ही जाएगा। तो थ्री एक्स अगर बेसिक होगा तो हमारा बेसिक कितना हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार। एक लाख बीस हज़ार जब मेरा एज ऑफ सिक्सटी। ये उन भाई बंधु के लिए वीडियो है जो साठ साल में रिटायरमेंट जाना चाहता है। ये NPS में अगर NPS ही चलते रहा तो अभी मेरा लमसम जो अमाउंट है NPS में पच्चीस लाख के आसपास है। तो यही अगर आठ परसेंट रिटर्न देते रहें NPS का पैसा तो एक करोड़ छियास छियालीस एक करोड़ छियालीस लाख रुपया बन जाएगा। और मेरा तेईस साल अभी नौकरी बाकी है। तेईस साल में सरकार और हम दोनों कंट्रीब्यूट करते रहेंगे NPS में। तो अभी मान लीजिए छः हज़ार के आसपास कंट्रीब्यूट हो रहा है। ये चालीस हज़ार बेसिक प्लस डीए, इसका टेन परसेंट होता है छः हज़ार। छः हज़ार हमारा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हम अपना बता रहे हैं। और वही सरकार सरकार भी कंट्रीब्यूट कितना करेगा, सरकार करेगा एक लाख बीस हज़ार मेरा हो जाएगा जब रिटायरमेंट होगा, तो उसका दस परसेंट, जबकि अभी चौदह परसेंट है, तो मैं दस परसेंट ही पकड़ा हूँ ताकि कैलकुलेशन में ठीक रहे। तो एक लाख बीस हम यहाँ पकड़े हैं, मेरा बेसिक होगा उन्नीस दो हज़ार सैंतालीस में जब मेरा साठ साल एज होगा, तो उसका दस परसेंट होता है बारह हज़ार।
तो अभी तेईस साल नौकरी मेरा बाकी है। तो इसको ऑन एवरेज करने के लिए मैं ये बारह हज़ार और ये छः हज़ार इसका बीच में हम पकड़ लेते हैं कि मेरा NPS में दस हज़ार रुपया कटेगा। मान लीजिए दस ही हज़ार रुपया कटेगा, ठीक। तो दस हज़ार रुपया कटेगा तो ये दस हज़ार रुपया का आठ परसेंट ही हम पकड़े हैं। आठ परसेंट के हिसाब से, इंटरेस्ट के हिसाब से अस्सी लाख बनता है। देखिए दोस्तों, यहाँ सरकार फोर्टीन परसेंट देता है तो उसको भी मैं घटा के कम से कम पकड़ा हूँ, जो दस ही हज़ार, ज़्यादा नहीं, जबकि ये अमाउंट और ज़्यादा होगा। हम कम करके कैलकुलेशन कर रहे हैं ताकि हमारा हिसाब ठीक ठाक मिल जाएगा अनुमानिक। तो अस्सी लाख बनता है। तो इसको भी इसे इधर कम पकड़ा था, इसलिए वन पॉइंट फोर सिक्स करोड़ जो है इसको मैं लमसम डेढ़ करोड़ पकड़ लिया कि डेढ़ करोड़ हमारा कॉर्पस होगा और ये अस्सी लाख कॉर्पस होगा। ये डेढ़ करोड़ किसका है? ये डेढ़ करोड़ होगा जो अभी हमारे अमाउंट है। ये आठ परसेंट के अगर रिटर्न देते रहा NPS में तो तेईस साल मेरा सर्विस है, तो तेईस साल में इतना बनेगा। और जो आगे कटेगा तेईस साल दस हज़ार दस हज़ार करके NPS के रुपया, वो मिलके कितना हो जाएगा? वो मिलके हो जाएगा अस्सी लाख। तो टोटल कितना हो गया? दो करोड़ तीस लाख NPS का ये पैसा मेरा एज ऑफ कितना, एज ऑफ सिक्सटी ईयर्स में कितना हो गया? दो करोड़ तीस लाख। अब इसमें क्या बताया गया सरकार ने कि फोर्टी परसेंट आप पेंशन के रूप में रखिए और सिक्सटी परसेंट विद्रॉ कर सकता है, जो कि टैक्स फ्री है। ठीक, तो टैक्स फ्री आपको हाथ में कितना मिल गया? एक करोड़ अड़तीस लाख। ये आपको हैंड में मिल गया तुरंत इमीडिएटली। आपका कितना? नाइन्टी टू लाख कितना ये डिपॉजिट रहा पेंशन के लिए। तो नाइन्टी टू लाख का पेंशन कितना होगा? इसको भी पेंशन हम आठ परसेंट के हिसाब से पकड़ के चलते हैं, जो एम आई सिस्टम होता है उसके हिसाब से। तो ये मंथली आएगा हमारा इकसठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया, जो इसका मंथली इंटरेस्ट अगर पकड़ रहे हैं, मान लीजिए एफ डी रखा सरकार ने इसको, या कहीं कॉर्पोरेट बॉन्ड में रखे, किसी में भी रखे, इसका अगर आठ परसेंट इंटरेस्ट पकड़ते हैं तो मंथली इकसठ हज़ार होता है। तो एक इकसठ हज़ार आपको ये पेंशन मिलेगा। किसके तहत? NPS के तहत।
और आपको इतना लमसम मिलेगा एक करोड़ अड़तीस लाख। अब यही चीज़ UPS में क्या होगा? अब UPS में UPS में भी हमारा बेसिक कितना हो रहा है? तेईस साल और सर्विस है, सिक्सटी साल जब मैं हो जाऊंगा तब मेरा बेसिक हो रहा है एक लाख बीस हज़ार। यहाँ पे भी कम पकड़ा हूँ दोस्तों, और इसके अनुसार ये कैलकुलेशन किया तो इसी के अनुसार ये भी कैलकुलेशन करते हैं। तो इसका सीधा सीधा आपका सर्विस टोटल हो रहा है कितना? चालीस, क्योंकि बीस साल एज में सर्विस में आया था तो चालीस साल करना है, और तो चालीस साल करना है तो सिक्सटी साल हो जाएगा। लास्ट बेसिक हो गया कितना? एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार लास्ट बेसिक। तो पेंशन कितना बनेगा? फिफ्टी परसेंट, मतलब साठ हज़ार प्लस डीए, उस टाइम जो डीए चलेगा उसका अनुसार मिलेगा इकसठ हज़ार, बासठ हज़ार, छियासठ हज़ार जो भी है। तो इसमें आपका साठ हज़ार बेसिक का फिफ्टी परसेंट हो गया और डीए मिलेगा। लमसम कितना मिलेगा अमाउंट उसमें हाथ में आपको लमसम मिलेगा, जो सरकार ने बोला है कि हर छः महीना का टेन परसेंट, टेन परसेंट मिलेगा सर्विस का। तो मेरा चालीस साल सर्विस हुआ है, ठीक है, तो छः महीना में एक मतलब साल में दो मिलेगा, तो टोटल अस्सी मंथ हो गया। अस्सी मंथ का टेन परसेंट बेसिक का, बेसिक का टेन परसेंट बेसिक हमारा हो गया एक लाख बीस, तो इसका टेन परसेंट हो गया बारह हज़ार, तो बारह इंटू अस्सी नौ लाख साठ हज़ार। तो दोस्तों UPS को मद्देनज़र रखते हैं, UPS में हमारा पेंशन मिल रहा है साठ हज़ार प्लस डीए, और लमसम अमाउंट मिलेगा आपको नौ लाख साठ हज़ार। NPS में कितना मिल रहा है? NPS में आपका पेंशन तो सिक्सटी वन थाउजेंड मिलेगा, मगर इसके ऊपर कोई भी डीए नहीं लागू होगा, कोई भी डीए नहीं मिलेगा। मगर यहाँ पे जो आपका है लमसम एक करोड़ अड़तीस लाख रुपया मिलेगा, प्लस ये भी मिलते रहेगा। अब आप भी चूज़ कीजिए कौन सा बेटर है, NPS या UPS. बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो देखने के लिए।